हेलो एवरीवन, मैं हूं advocaterahulmishra। आज मैं आप लोगों से डिस्कशन करूंगा 498A के बारे में। जी हाँ, 498A पर मैं पहले भी वीडियोस बना चुका हूं, लेकिन मैं आज आप लोगों के साथ डिस्कशन करूंगा FIR से लेके Judgement तक की जितनी भी स्टेजेस होती हैं उनके बारे में, उनमें क्या-क्या होता है, वो आज सारा का सारा मैं आप लोगों के साथ इस वीडियो के थ्रू डिस्कशन करूंगा। लेकिन उससे पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग चैनल पर नए हैं या पहली बार आ रहे हैं, अभी तक आप लोगों ने इसे सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करिएगा, साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल भी दबाइएगा जिससे आपको लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले प्राप्त हो सके। अगर आप मुझसे पर्सनली मिलना चाहते हैं लखनऊ और इलाहाबाद में, Delhi में, तो आप मेरे चैम्बर आ सकते हैं, मुझसे मुलाकात कर सकते हैं, मुझसे फ़ोन पर बात कर सकते हैं। कोई भी लीगल या पर्सनल प्रॉब्लम हो, आप मुझसे सलाह लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। उसके लिए नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेकिन बिना अपॉइंटमेंट के बात कर पाना संभव नहीं होगा। चलिए हम लोग वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए, 498A आखिरकार बनाया क्यों गया, लाया क्यों गया? 498A इसलिए लाया गया कि ताकि जो भी उन महिलाएं हैं प्रताड़ित हैं, उनके पति और उनके ससुराल वाले उन, जो है उनको परेशान कर रहे हैं, क्रुएलिटी उनके अगेंस्ट कर रहे हैं, वायलेंस कर रहे हैं, तो उससे उनको निजात दिलाने के लिए 498A लाया गया। ठीक है, क्रुएलिटी नॉर्मली कौन करेगा? फैमिली वाले करेंगे। फैमिली वाले किसके? हस्बैंड के फैमिली वाले, उसके देवर, लेट से उसके देवर हो गए, सास ससुर हो गए, ननद हो गई, ये सारे के सारे लोग उसके अगेंस्ट क्रुएलिटी करते हैं, महिला के अगेंस्ट। उसके बाद इससे बचाने के लिए 498A डाला गया। 498A बेसिकली एक कॉग्निजिबल ऑफेंस होता है और इसमें 3 साल की पनिशमेंट होती है। तो परिवार वालों को इसमें बेसिकली जब FIR रजिस्टर होती है तो सिर्फ भय इस चीज़ का रहता है, सजा का और जेल का। उसके बाद हम लोग अब कंप्लीट स्टेज की बात करें तो देखिए, ज़्यादातर मामले जो भी 498A के होते हैं वो फर्जी होते हैं, फेक होते हैं, लेकिन फिर भी बहुत सारे ऐसे मामले हैं जिनमें वास्तविकता में सत्यता होती है और वो प्रताड़ित महिलाएं न्याय नहीं पा पाती है, इन्हीं लोगों की वजह से जो फर्जी मुकदमे लिखाए हुए होते हैं। आज हम लोग पूरा डिस्कशन करने जा रहे हैं FIR से लेके Judgement तक। पहली स्टेज क्या आती है निकल के 498A के, जो पहली स्टेज होती है वुमेन उसमें कंप्लेंट दाखिल करती है, यानी कि आपकी वाइफ जो होती है उसमें कंप्लेंट दाखिल करती है आपके अगेंस्ट, आपके परिवार के अगेंस्ट। ए टू जेड जो भी इंसिडेंट होता है, जो घटनाक्रम उनके साथ घटा हुआ होता है, वो अपने एक स्टेटमेंट बनाती है, अपना एक कंप्लेंट बनाती है। कंप्लेंट में सारा कुछ, चाहे खुद वो या किसी एडवोकेट के माध्यम से या अपने परिवार के माध्यम से, सारा घटनाक्रम उसमें लिखती है। घटनाक्रम लिखने के बाद उसको पुलिस स्टेशन में सबमिशन के लिए देती हैं। जब आपके अगेंस्ट ये सारे के सारे जो कागजात वो पुलिस को देती हैं ले जाके, तो पुलिस प्राइमा फेसाई इसमें FIR नहीं दर्ज करती है। कभी-कभी FIR दर्ज भी कर लेती है, कभी-कभी नहीं करती है। जनरली जब कोई ऐसे सीरियस एलिगेशन नहीं हो रहे होते जिसमें तुरंत FIR दर्ज करना जरूरी हो तो पुलिस FIR ना दर्ज करके इसको विमेन सेल में भेज देती है, ट्रांसफ़र कर देती है, काउंसलिंग के लिए भेज देती है। अब जब आपका मैटर जो है ट्रांसफ़र हो जाता है, काउंसलिंग के लिए चला जाता है, तो काउंसलिंग की प्रोसेस में लगभग वहाँ पर आपके दो से तीन महीने लग जाते हैं और उसमें एक इनिशियल कोशिश की जाती है कि आप दोनों लोगों का बैठा के मीडिएशन रिकंसिलिएशन कराया जाए, सेटलमेंट कराने की कोशिश करी जाए ताकि आप लोगों का घर बस सके, टूटे ना। पहले क्या होता था, 498A में डायरेक्टली FIR हो जाती थी, लेकिन ऑनरेबल Supreme Court के जजमेंट के बाद से अब इसमें डायरेक्ट FIR और इमीडिएट अरेस्ट नहीं होती है। और इसमें एक इनिशियल कोशिश करी जाती है कि परिवार टूटे ना, आप दोनों के बीच में समझौता स्थापित हो सके, सेटलमेंट हो सके। अब अगर आप लोगों के बीच में सेटलमेंट फेल हो जाता है तो उसकी सेकंड स्टेज आती है जब FIR हो जाती है। FIR में जो एज पर एप्लीकेशन वाइफ की रहती है, अगर वाइफ एग्री नहीं करती है तो आपकी टर्म्स एंड कंडीशन पे, आप उनकी टर्म्स एंड कंडीशंस नहीं मानते हैं, तो वाइफ की जो कंप्लेंट होती है एज इट इज कंप्लेंट के बेसिस पर FIR आपके ऊपर रजिस्ट्रेशन हो जाती है। जब आपके ऊपर FIR रजिस्ट्रेशन हो गया, FIR रजिस्टर एक बार अगर आपके ऊपर हो गई है तो उस FIR रजिस्टर्ड होने के बाद क्या होगा कि आप पुलिस इन्वेस्टिगेशन करेगी, FIR लॉन्च होगी, उस कंडीशन में पुलिस इन्वेस्टिगेशन करेगी। उस दौरान आप क्या करते हैं, जैसे FIR लॉन्च होती है आप एंटिसिपेटरी बेल के लिए जाते हैं। लोअर में तो आपको बेल का कोई प्रोविजन है नहीं एंटिसिपेटरी के लिए, इसके लिए आप सेशन कोर्ट में जाते हैं और High Court में अप्रोच करते हैं। कई बार बेल हो भी जाती है और कई बार बेल नहीं भी मिलती है एंटिसिपेटरी बेल। उसके बाद जब FIR हो गई, आप पहली स्टेज कंप्लेंट चली गई, दूसरी स्टेज FIR हो गई, तीसरी स्टेज आपकी आती है पुलिस इन्वेस्टिगेशन की। जब आपकी FIR हो जाती है तो पुलिस इन्वेस्टिगेशन करती है कि जो भी आरोप तहरीर में लगाए गए हैं क्या वो आरोप सही है, जिन एक्यूज्ड का नाम लिखाया गया था क्या वो एक्यूज्ड मौके पर वहां पर थे जिस दिन का घटनाक्रम बताया गया है, ये सारी की सारी चीज़ों को पुलिस जांच करती है। इस दौरान पुलिस क्या करती है, कंप्लेनेंट का, विक्टिम का या एक्यूज्ड का स्टेटमेंट लेती है, उनके एविडेंसेस को कलेक्ट करती है, उनके एविडेंसेस की जांच करती है। ये सारा का सारा स्टेप जो होता है पुलिस अपनाती है। इस दौरान जो भी वेपन्स महिला ने बताए होते हैं कि उसको उस वेपन से मारा गया, पीटा गया, उन वेपन्स को कलेक्ट करती है, फोरफीट करती है, सीज करती है, विटनेसेस को एग्जामिन करती है, डॉक्टर्स का स्टेटमेंट लेती है, एक्यूज्ड का स्टेटमेंट लेती है, विक्टिम का स्टेटमेंट लेती है, सारा का सारा काम पुलिस करती है। अब जब पुलिस इन्वेस्टिगेशन पूरी हो जाती है उसके बाद फोर्थ स्टेज आती है चार्जशीट पेश करने की, यानी कि जिसको कहा जाता है चालान पेश करने की। अब पुलिस इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट होने के बाद चालान पेश किया जाता है। जब चालान तभी पेश किया जाएगा जब पुलिस इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट कर लेती है। अमूमन चालान पेश करने की जो ड्यूरेशन होती है वो नब्बे दिनों की होती है कि पुलिस FIR लिखने के 90 दिनों के अंदर इन्वेस्टिगेशन को पूरा करे और चालान पेश करे। इसमें पुलिस क्या करती है कि जिन लोगों के खिलाफ ऑफेंस बनता है उनका नाम तो रहने देती है, जिनके खिलाफ ऑफेंस नहीं बनता है उनका नाम हटा देती है। जो धाराएं लगाई गई, धाराओं के हिसाब से क्या एलिगेशंस जो लगाए गए उनके हिसाब से ऑफेंस बन रहा है या नहीं बन रहा है, ये सारा का सारा पुलिस देखती है, गवाहों के बयान लेती है और मौके पर जाती है, मुआयना करती है, नक्शा नजरीन बनाती है और ज, ज, जो है अलग अलग प्रमाइसेस पर जाती है। सारा का सारा जो है पुलिस घटनाक्रम के हिसाब से कृत्य करती है। सारा का सारा जब पुलिस ये कर लेती है उसके बाद अगर FIR लॉन्च होने, मुकदमा फाइनली चलाने लायक है FIR के वर्जन के हिसाब से, तो आगे चालान पेश कर देती है। अदरवाइज पुलिस क्या करती है कि पुलिस उस कंडीशन में FIR लगा देती है या क्लोजर रिपोर्ट लगा देती है कि केस चलाने लायक नहीं है, इसको अब चलाना नहीं चाहिए। उसके बाद ये सारा घटनाक्रम हो गया, ये स्टेज पूरी हो गई। इसके बाद आपकी आती है पांचवी स्टेज यानी कि फिफ्थ स्टेज। फिफ्थ स्टेज में जब कोर्ट में चार्जशीट पेश हो जाती है तो एक्यूज्ड को कोर्ट बुलाती है और फ्री ऑफ कॉस्ट जो है चालान की कॉपी देती है। अगर आप एंटीसिपेटरी बेल पर हैं तो उन लोगों को उस कंडीशन में वहां पर रेगुलर बेल लेनी पड़ती है, क्योंकि यहां से अब पुलिस का रोल कंप्लीटली खत्म हो गया है। अब यहां से ट्रायल चलेगा, यहां से कोर्ट का काम स्टार्ट होता है। अब पुलिस का रोल कंप्लीटली खत्म हो जाएगा तो कोर्ट का रोल स्टार्ट होगा, तो कोर्ट अपने हिसाब से काम करेगी। यहाँ पर फिर जब कोर्ट में आप आएंगे तो कोर्ट जो है चार्जेस पर आर्ग्यूमेंट करेगी, फिर चार्जेस फ्रेम करेगी। चार्जेस फ्रेम करने के बाद सिक्स स्टेज आपकी आएगी, प्रोसिक्यूशन का एविडेंस होगा, मतलब जो भी होगा उसका एविडेंस होगा, उसमें गवाही देनी होगी। उसके बाद जो है इंडिपेंडेंट विटनेसेस की गवाही होगी, कंप्लेनेंट की गवाही होगी, सारे के सारे लोगों की गवाही होने के बाद फिर उसमें आपको मौका मिलेगा, यानी कि एक्यूज्ड को मौका मिलेगा क्रॉस एग्जामिनेशन करने का। क्रॉस एग्जामिनेशन के थ्रू आप हारा हुआ केस भी निकाल सकते हैं। क्रॉस एग्जामिनेशन से आप कोशिश करें कि जो भी आरोप लगाए गए हैं उनको नकारें, झूठा साबित करें, उनमें कॉन्ट्रडिक्शन निकालें गवाहों के बीच में, इस आधार पर आप केस निकाल सकते हैं। लेकिन उसके बाद सेवेंथ स्टेज आएगी। सेवेंथ स्टेज के बाद क्या होगा कि इसके बाद क्या होगा, सेवेंथ स्टेज आएगी तो 313 का स्टेटमेंट होगा। 313 का स्टेटमेंट जो होता है सीआरपीसी में, उसमें ये होता है कि जो एक्यूज्ड होता है उनका स्टेटमेंट होता है कि आपके ऊपर जो आरोप लगाए गए वो सही है गलत है क्या है। तो एक्यूज्ड इसमें क्या करता है, जनरली सारे के सारे आरोपों को नकार देता है, सारी की सारी चीजों को डिनाई कर देता है। उसके बाद एट्थ स्टेज आती है डिफेंस एविडेंस की। डिफेंस एविडेंस में क्या होता है, गवाही आपने जो अपने फेवर में लगा रखी है उसमें करानी होती है, लेकिन डिफेंस में बहुत जनरली कम लोग गवाही कराते हैं, लेकिन अगर गवाही हो तो करानी चाहिए, क्योंकि इसमें जितनी ज़्यादा गवाह होंगे उतना ज़्यादा फंसने का चांसेस होगा, क्रॉस एग्जामिनेशन में उतना ज़्यादा बुरा होने के लिए प्रोबेबिलिटी बढ़ जाएगी। उसके बाद नाइन्थ स्टेज आपकी आएगी फाइनल Judgement की या ऑर्डर की। फिर यहाँ पर अगर आप विक्टिम है तो आपने अगर अपने आप को सही साबित कर लिया तो अक्यूज जेल जाएगा, और अक्यूज ने अगर अपने आप को सही साबित कर लिया है तो वो कन्विक्शन से फ्री हो जाएगा और आराम से लाइफ एंजॉय करेगा। लेकिन प्रैक्टिकलिटी में बता दूं 99% केसेस फेक होते हैं, लेकिन जो एक्चुअल में पीड़ित हैं वो बहुत बुरी तरीके से पीड़ित हैं। आई होप आप लोगों को ये वीडियो समझ में आया होगा, सही लगा होगा, इससे आपकी कुछ ना कुछ जानकारी बढ़ी होगी। अगर बढ़ी है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। साथ ही साथ अगर आप मुझसे पर्सनली मिलना चाहते हैं या बात करना चाहते हैं तो मुझसे आप मिल सकते हैं, बात कर सकते हैं Lucknow, Delhi, Allahabad में। उसके लिए अपॉइंटमेंट बुक कराइए। अपॉइंटमेंट शेड्यूल कराने के लिए आपको नंबर मेरा डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। टेलीफोन कर रहे हैं तो प्लीज़ आप ये ध्यान रखें कि पहले आपने अपॉइंटमेंट करी हुई, क्योंकि डायरेक्ट टेलीफोन पर बात कर पाना मेरे लिए, मेरे लोगों के लिए असंभव हो जाएगा। आई होप आपको ये सब सही लगा तो प्लीज़ एक काम और मेरी रिक्वेस्ट है वो कर देना। आप मुझे अगर Facebook, Instagram, Twitter पर अभी तक नहीं फॉलो किए तो वहाँ फॉलो करिएगा। Facebook, Instagram पर मैं अलग-अलग तरीके की Judgements डालता हूँ, डॉक्यूमेंट्स डालता हूँ, पर्सनल लाइफ से रिलेटेड चीज़ें डालता हूँ कि केसेस के अपार्ट भी हमारी लाइफ है, हम खुश अपने जीवन में रह सकते हैं अगर हम सामंजस्य बिठा के रखें। तो ये सारी की सारी चीज़ें आपको वहाँ पर मिलेंगी और आप देखेंगे कि जैसा मैं बताता हूँ कि मैं बड़ा स्ट्रिक्ट Lawyer हूँ, लेकिन पर्सनल लाइफ में मैं उतना ही सॉफ्ट हार्टेड, सॉफ्ट कॉर्नर्ड इंसान हूँ। थैंक यू सो मच। जय हिंद।